नमस्कार प्रिय दर्शकों, स्वागत है आप सभी लोगों का। कोई तन दुखी, कोई मन दुखी, कोई धन बिन राहत उदास, और थोड़े थोड़े सब दुखी सुखी राम के दास। प्रिय दर्शकों, स्वागत है आप सभी लोगों का। मैं हूं मनोज मिश्रा। आज आपको कर्ज जो आपके ऊपर चढ़ गया है, अनावश्यक कर्ज चढ़ गया है, जिसे आपने ले लिया था, अगर आप उसे नहीं चुका पा रहे हैं तो karj mukti का आज हम आपको एक साधना बताएंगे, एक उपाय बताएंगे। यह कर्ज कितना भी क्यों ना हो, आपके इष्ट की कृपा से, आपके साधना की कृपा से, आपके सत्य मार्ग पर चलने की वजह से ये कर्ज चुटकियों में ख़त्म हो जाएगा। पर विश्वास और धैर्य के साथ बताए हुए जो विधान है उसको आपको करना पड़ेगा, क्योंकि तपस्या से सब कुछ प्राप्त हो सकता है। एक कार्य बार बार अभ्यास किया जाए तो उस कार्य में व्यक्ति को महारत हासिल हो जाती है। जैसे जब आप नई गाड़ी लाते हैं तो उसे चला नहीं पाते हैं, सीखते हैं, धीरे धीरे सीखते हैं। एक दिन ऐसा आता है कि आप इतने एक्सपर्ट हो जाते हैं कि आंख मूंद करके कई लोग गाड़ी चलाते हैं, मैंने देखा है। अब कोई ये वीडियो को देख कर चलाने मत लगिएगा, लेकिन ऐसे ऐसे जो खेल होते हैं, जो मौत कुआं होता है, वहाँ मैंने देखा है कि आँख पर पट्टी बांध करके भी गाड़ी चलाया चलाते हैं वो लोग, क्योंकि वो एक्सपर्ट हो गए हैं, उनको अभ्यास हो गया है। तो अभ्यास से व्यक्ति असंभव कार्य को भी संभव कर देता है। अब असंभव इतना भी असंभव नहीं जैसे कहे कोई कह दे कि मैं आसमान को मुट्ठी में कर लूँ, तो ये तो इम्पॉसिबल है, तो असंभव ही है। लेकिन आसमान को मुट्ठी में करने का एक और अर्थ निकाल सकते हो, जैसे बहुत बड़े बड़े कार्य को कर लेना जो आसमान के बराबर ही थे, जैसे बहुत बड़ी सफलता प्राप्त कर लेना या सामाजिक कोई ऐसा कार्य कर लेना, बहुत ज़्यादा बल प्राप्त कर लेना, तो ये सब आसमान को मुट्ठी में कर लेने के समझ लीजिए एक शाब्दिक अर्थ ही होंगे। तो अगर आपके ऊपर कर्जा चढ़ गया तो आपको करना क्या है, सबसे पहले अपने मन को स्थिर करना है, ध्यान रखिएगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा जब कर्जा हो जाता है, कर्जा क्यों लेते हैं व्यक्ति, जब पारिवारिक स्थिति खराब हो जाती है या कोई चाह होता है, जैसे गाड़ी ले लिया लोन पर या कहीं मकान बनवा लिया, उसे नहीं चुका पा रहे हैं, अचानक आपकी जो आय है वो बंद हो गई, नहीं चुका पा रहे हैं, तो इन सब वजह से परिस्थिति ख़राब हो जाती है। तो सबसे पहले आपको जो नंबर एक ये बात है वो है मन की स्थिति आपको संयम रखना है, आपको घबराना नहीं है। नंबर वन बात, आपको सत्य, जो सत्य है, सत्य क्या है, सत्य बोलना, संयम से जीवन यापन करना, चोरी नहीं करना, व्यभिचार नहीं करना, किसी को अपशब्द नहीं करना, अपशब्द नहीं कहना, ये सब सत्य मार्ग ही हैं। सत्य न दूजा सत्य समाना, बड़े बुजुर्ग का आदर सम्मान करना, ये सब जो छोटी छोटी बातें हैं इनको आप धारण कीजिए, जो प्राय लोग नहीं कर पाते हैं। और विवेक से कार्य करिए। और जो आपके इष्ट हैं, अगर हैं तो उन्हीं का आपको जप करना है, अगर इष्ट नहीं है तो पांच देव होते हैं, भगवान शिव, भगवान विष्णु, भगवती दुर्गा, भगवान गणेश और भगवान सूर्य, ये पंचदेव होते हैं। इन्हीं को एक आप इष्ट बना दीजिए और ब्रह्म मुहूर्त में उठिए। ब्रह्म मुहूर्त में उठने के बाद अपने दोनों हथेलियों को देखिए और भगवान को धन्यवाद दीजिए कि हे परमपिता परमात्मा, मैं आपकी शरण में हूँ और अब अब मैं आपका स्मरण करके अपनी दिनचर्या का शुभारंभ कर रहा हूँ। बैठ करके करीब पाँच मिनट नाम संकीर्तन कीजिए। जिस भी आप देवता का अपने इष्ट बनाया हो उसी देवता का नाम संकीर्तन कीजिए। जैसे नारायण का तो श्रीमन नारायण, भगवान शिव का नमः शिवाय, भगवान सूर्य का तो उनके नाम संकीर्तन करिए। पाँच मिनट पृथ्वी को प्रणाम करिए, फिर स्नान ध्यान करके आसन पर बैठ करके अपने इष्ट का एक सौ एक माला जप करिए। कितना? एक सौ एक माला। एक आसन पर बैठ करके करीब तीन साढ़े तीन घंटा कठिन परिश्रम के साथ तपस्या कीजिए, एक सौ एक माला जप करिए। इसके बाद हाथ में जल लेकर के अपने देवता को जल समर्पित कर दीजिए कि हे देव, मैंने आज का जो जप किया, अनुष्ठान किया है, मैं आपको समर्पित कर रहा हूँ। समर्पित करने के बाद जिस भी क्षेत्र में आप कार्य कर रहे हों उस क्षेत्र में जाकर के कार्य पे लग जाइए। शाम को आइए, हल्का फुल्का भोजन कीजिए। आपको ध्यान रखना है लहसुन प्याज नहीं खाना जब तक ये साधना चलेगी, तो आपको ब्रह्मचर्य का पालन करना है। अगर कोई कार्य नहीं है तब आप शाम को भी स्नान करके एक सौ एक माला जप करें। अगर आप किसी विभाग में काम नहीं करते हैं, कर्ज है आपके ऊपर, बेरोजगार बैठे, तब शाम को भी यही क्रिया करें और ये दीर्घ काल तक करीब पाँच छः महीने करें। इसके बाद देखिए, देखोगे आप चमत्कार हो जाएगा। अगर मैं कहता हूं कि लाखों करोड़ों का कर्ज आपके ऊपर है तो भी आपके इष्ट की कृपा से, प्रभु की कृपा से, आपके अध्यात्म शक्ति से वो कर्ज खत्म हो जाएगा। तो आशा करता हूँ जो वीडियो में मैंने बताया है, अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपकी कोई राय हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें।
लाइक और सब्सक्राइब करें।